दोस्तों फर्स्ट ऑफ ऑल मैं सॉरी कहूँगा आप सबसे, क्योंकि भाई मैं रेगुलरली वीडियो नहीं डाल पा रहा हूँ, क्योंकि बहुत काम का प्रेशर है अभी, मतलब कि समझो बहुत शेड्यूल टाइट है, सो सॉरी कह रहा हूँ। लेकिन दोस्तों मैंने पिछले वीडियो में कहा था कि मैं जल्दी लेके आऊँगा Affiliate Booster का कंप्लीट गाइड, जो कि आज का ये वीडियो है। आज मैं स्पेशली आप लोगों को सिखाऊंगा कैसे आप प्रोडक्ट को प्रमोट करोगे through affiliate booster and coupon code वगैरह कैसे क्रिएट करोगे, ताकि इजीली आप कोई Coupon Code वाला इंटरफेस बना के वहाँ से अपना अफिलिएट सेल जनरेट कर पाओ। सो वीडियो में ज़्यादा लेट नहीं करते हैं, अभी सीधे आगे बढ़ते हैं और प्रैक्टिकली करके देखते हैं। तो चलिए अभी स्क्रीन पे, अभी दोस्तों हम लोग स्क्रीन पे हैं, अब हम आगे बढ़ेंगे और प्रैक्टिकली समझेंगे आप लोग कैसे इस्तेमाल करोगे Affiliate Booster Plugin को। लेकिन उससे पहले अगर आपने ये वाला वीडियो नहीं देखा है जो कि मैंने लेटेस्ट बनाया था कि भाई एक पोस्ट लिख के मैं अर्न किया कैसे अठारह हज़ार रुपया, और आप ऐसे ही कर सकते हो आज it is जैसे मैंने किया। और उसके साथ दोस्तों मैंने बताया था कि मैं अगले वीडियो में बनाऊंगा Affiliate Booster का गाइड, जो कि अभी आप देख रहे हो। अगर नहीं देखा है पहले वाला वीडियो तो देख लो। और इसके बाद हम लाएंगे मिनी ब्लॉग कैसे बनाएं और उससे पैसा कैसे कमाएं, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे, अभी हम आगे बढ़ेंगे। जैसे कि आप सबको पता था कि भाई मेरा ये वाला जो वो पोस्ट है जिस पे मैंने अर्न किया और इसका स्ट्रेटेजी मैंने आप सबके साथ भी शेयर किया इस वाला वीडियो पे। अब मैं आपको सिखाऊंगा कि ये जो Coupon Code ब्लॉक है इसको किस तरह से आपको बनाना है, ठीक है। तब आप लोग सीख के अपने लिए भी बना सकते हो। और ये मैंने बनाया है Affiliate Booster Plugin को इस्तेमाल करके। सो सबसे पहले मैं अपना पोस्ट को एडिट मोड पे भी ले चुका हूँ और अभी मैं क्या करूँगा, अभी मैं जाऊँगा Affiliate Booster Plugin के पास। देखो ये रहा Affiliate Booster का प्लगइन और ये आता है फ्री में भी आता है और पेड में भी आता है। और अभी मैं फ्री यूज़ कर रहा हूँ या फिर पेड यूज़ कर रहा हूँ, भाई मैं अभी पेड यूज़ कर रहा हूँ। क्यों? क्योंकि भाई पेड में थोड़ा ज़्यादा ब्लॉक्स मिलता है, ज़्यादा ऑप्टिमाइज करने के लिए ऑप्शन होते हैं जो कि फ्री में नहीं होता है। और अगर आप लोग देखोगे ना दोस्तों, ये जो बहुत महंगा प्लगइन नहीं है, ये बहुत सस्ता प्लगइन है, आप लोग कोई भी इसको अफोर्ड कर सकते हो। लेकिन स्टिल जिनके पास पैसा नहीं है, ज़रूरी नहीं है इन्वेस्टमेंट करने के लिए। और ये कोई प्रमोशन वगैरह नहीं है, बस मैं आपको क्लैरिफिकेशन दे रहा हूँ कि इसमें क्या डिफरेंस है अगर आप पेड प्लगइन लेते हो तो, ठीक है। दोस्तों Affiliate Booster का इंटरफेस कुछ इस तरह से आपको दिखेगा। सिंपली स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करने के बाद आपको दिखेगा सारा इनका सिंगल प्रोडक्ट ब्लॉक्स है, कंपैरिजन ब्लॉक्स है, नोटिफिकेशन ब्लॉक्स है, प्रोज एंड कॉन्स ब्लॉक्स है और बहुत सारे ऑप्शन है यहाँ पे। लेकिन फ्री वर्सेस पेड अगर हम देखें तो हमें यहाँ पे मिलता है टेन गुटेनबर्ग ब्लॉक्स, यहीं पे पेड में आपको मिलता है थर्टी। और मैंने आपको कहा था कि ये प्लगइन ज़्यादा महंगा नहीं है। कितना है भाई, सिंपल स्क्रॉल करेंगे तो आप देखो, स्क्रॉल करोगे तो आपको मिल जाएगा यहाँ पे प्राइसिंग सेक्शन और टॉप में भी आपको मिलेगा प्राइसिंग सेक्शन। दोस्तों मैंने आपको ऑलरेडी कहा था इसका प्राइस ज़्यादा नहीं है, ऑलरेडी मैंने डिस्क्रिप्शन पे भी लिंक दे रखा है, उस पर क्लिक करिए और यहाँ पे आ जाइए। अभी आपको जो प्राइस यहाँ पे दिख रहा है ना, सिंगल साइट के लिए थर्टी नाइन डॉलर और यहाँ पे ट्वेंटी फाइव साइट के लिए फोर्टी नाइन डॉलर। और मैंने इनकी टीम से बात करके आप सब लोगों के लिए Coupon Code भी जनरेट किया है, जिससे कि आपको ह्यूज डिस्काउंट भी मिल जाएगा। और सिर्फ यही नहीं है, आपको कितना लगेगा वो देख लो, ठीक है। मान लो अगर आपको परचेस करना है, ज़रूरी नहीं है कि भाई अकेला बंदा इसको परचेस करे, तीन चार दोस्त मिल जाओ और 25 साइट्स के लिए ले लो और 25 साइट के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। और इससे सस्ता कोई प्लगइन अभी के टाइम पे मिलेगा नहीं आपको। और ये इतना वैल्यूएबल प्लगइन आपको बहुत चीप रेट में मिल रहा है। सिंपली अगर आपको परचेस करना है, देखिए दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ, बाय 25 साइट्स प्लान, ठीक है, इसको करते हैं क्लिक। और अभी आपको एक Coupon Code ऐड करना है, ठीक है, थोड़ा लोड हो रहा है, आप वेट करिए। और अभी आपको मैं बताता हूँ क्या प्राइसिंग आएगा Coupon Code ऐड करने के बाद। थोड़ा सा आपको वेट करना है भाई, लोड हो रहा है, ठीक है। अभी टोटल 49 डॉलर दिखा रहा है, ठीक है। एंटर डिस्काउंट कोड पे क्लिक करो और यहाँ पे डालो Soumya Help, ठीक है। जैसे आप लोग ऐड करोगे, अप्लाई पे क्लिक करोगे तो आप देखो अभी कितना डिस्काउंट आपको मिलेगा। प्रोसेस भी हो रहा है, देखो यहाँ पे आपको डिस्काउंट नाइन डॉलर का मिल गया। अभी आपको 25 साइट्स ओनली 40 डॉलर में मिलेगा, समझ पा रहे हो ना। और इसके साथ आपको बेनिफिट और क्या मिलेगा, अगर आप मेरे affiliate लिंक पे क्लिक करके परचेस करते हो तो मेरे तरफ से आपको एलिमेंटर फ्री में मिल जाएगा, जिससे कि आप हाई क्वालिटी वेबसाइट सेटअप कर सकते हो और Affiliate Marketing प्रॉपरली कर सकते हो। देखो Affiliate Marketing में ना नॉर्मल थीम इतना चलता नहीं है, जितना अट्रैक्टिव आप बनाओगे उतना ज़्यादा चांस होगा कि आप आसानी से सेल जनरेट कर पाओगे। अगर आप लोग परचेस करते हो आपको फ्री में जो गिफ्ट मिलेगा, कैसे, सिंपल परचेस करने के बाद आपका इनवॉइस वगैरह का डिटेल्स मेरे को Instagram पे सेंड कर देना, ठीक है, तब मैं आपको गिफ्ट प्रोवाइड करा दूंगा। दोस्तों ये बहुत चीप प्राइस में मिल रहा है बाकी प्लगइन्स के कंपेरिजन में, और प्लगइन का वैल्यू भी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो अब चलते हैं, हम आगे बढ़ते हैं। एलिमेंटर प्रो आपको प्रोवाइड किया जाएगा, जो कि Affiliate Marketing के लिए और भी आपको प्रोफेशनल ब्लॉग बनाने में मदद करेगा, समझ पा रहे हो ना। तो सिंपल कंसेप्ट है भाई, अगर आपको लेना है तो ले सकते हो ये, क्योंकि ये महंगा नहीं है, इसीलिए मैंने इसको परचेस करके यूज़ किया भाई। 25 वाला प्लान मेरा है, मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। तो अभी छोड़ो, ये था, मैंने आपको बेसिकली क्लैरिटी दे दिया कि भाई यहाँ पे क्या डिफरेंस है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम प्रैक्टिकली समझेंगे कि भाई हमें इसे इस्तेमाल कैसे करना है। तो सिंपल बात है दोस्तों, यहाँ पे देखो एडिट सेक्शन पे मैं अपना हूँ पोस्ट के अंदर। तो मैं सबसे पहले कौन सा बताऊंगा, सिंगल प्रोडक्ट पे बात करते हैं, सिंगल ब्लॉक्स पे बात करते हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे, मैं सबसे पहले एंटर दबाता हूँ। मान लो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एंटर दबाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे प्लस आइकन पे क्लिक करूँगा और सबका डिफरेंट डिफरेंट होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अगर हम ऑल पे देखेंगे, यहाँ पे देखो प्लस क्लिक किया और यहाँ पे लिखेंगे ए एफ एफ, तो मतलब कि Affiliate Booster का जितना सारा ब्लॉक से यहाँ पे दिखेगा। देखिए यहाँ पे A B pros and cons, affiliate booster pros and cons, इसको एंटर करके जैसे कि आप देखो मैंने यहाँ पे नीचे बनाया है, ठीक है। स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे देखो प्रोज एंड कॉन्स लिखा हुआ है। तो इसको मैंने कैसे बनाया है वो देखो आप यहाँ पे। तो सिंपल ए एफ एफ डालो यहाँ पे आ जाएगा प्रोज एंड कॉन्स। उसके बाद आपको मिलेगा कूपन बॉक्स जो कि हमने यूज़ किया है। ए बी कंपैरिजन, देखो इसका कंपैरिजन टेबल, ठीक है, आप कंपेयर भी कर सकते हो। उसके बाद कॉल टू एक्शन, यानी कि आप बटन भी बना सकते हो, ठीक है, कंटेंट लिख के उसका बटन भी बना सकते हो। ये सब का अगर एग्जाम्पल मैं दिखाऊं आपको, सबसे पहले यही पे एग्जाम्पल देखो, ठीक है, तो बेहतर होगा। देखो भाई यहाँ पे चेक ऑल ब्लॉक्स, अच्छे से आप समझो, ठीक है, मैं आपको दिखा देता हूँ क्या चीज़ कैसे दिख रहा है, तब आप समझ जाओगे। देखो यहाँ पे आ, देखो नोटिस, इस तरह से आपको डेमो में हर एक का डेमो दिखाता हूँ। इस तरह से आप नोटिस बना सकते हो। जब भी आपके वेबसाइट पे कोई आएगा, कोई प्रोडक्ट के बारे में आप लिख रहे हो तो नोटिस दे सकते हो कि हाँ ये प्रोडक्ट के बारे में ये नोटिस, ये इन्फॉर्मेशन है। उसके बाद आप देखो यहाँ पे प्रोज एंड कॉन्स का ब्लॉग देखो, सबका डेमो यहाँ पे दिया गया है। देखो यहाँ पे प्रोज एंड कॉन्स, देखो ये इस तरह से प्रोज बन, प्रोज एंड कॉन्स आप बना सकते हो। बहुत प्रीमियम लुक है भाई, ठीक है। उसके बाद आप इसको क्लोज करो और कंपैरिजन ब्लॉक, आप देखो यहाँ पे आप लोग इस तरह से कंपेयर भी कर सकते हो, जैसे कि अमेजन का प्रोडक्ट ही कंपेयर होता है, कभी कभी पैकेजेस, होस्टिंग पैकेजेस, बहुत सारी चीज़ों का कंपैरिजन होता है, तो आप लोग इसको इस्तेमाल करके इस तरह कंपेयर कर सकते हो और यहाँ पे आप अच्छे से और अच्छे से ऑप्टिमाइज कर सकते हो, देख सकते हो ना। तो ये देखो एक है प्रोडक्ट कंपैरिजन का एक है, और इस तरह से आपको मल्टीपल डिज़ाइन वहाँ पे अवेलेबल होगा जो कि आप चूज कर सकते हो अपने हिसाब से। देखो इस तरह से आपको दिखेगा, देखो कितने अच्छे से आप टेबल वगैरह बना सकते हो और उसको प्रमोट कर सकते हो प्रोडक्ट को। उसके बाद आपको टॉप पिक, कभी-कभी आपने देखा होगा, मतलब हम लोग लिस्ट करते हैं उसके अंदर टॉप पिक डालते हैं। देखो ये यहाँ पे है टॉप पिक, राइटर जिसको भी टॉप पिक के तौर पे दिखाना चाहेगा उसको ये यूज़ करेगा टॉप पिक। मान लो आपने 10 प्रोडक्ट लिस्ट किया है, उनमें से आपको टॉप में किसी को रखना है, टॉप पिक ये रहेगा, तो इसको आपने टॉप पिक रख दिया, ठीक है। इस हिसाब से आप चाहो तो उसके बाद बाय नाउ सिंगल बटन लगा सकते हो, ट्रिपल यहाँ पे buy at Amazon, buy at Flipkart, मतलब मल्टीपल बटन्स भी आप लगा सकते हो, ठीक है। आपने देखा ये वाला ऑप्शन, ठीक है। उसके बाद देखो आप क्या कर सकते हो, टेबल ऑफ कंटेंट्स, ये तो बाय डिफॉल्ट होता है और प्रीमियम लुक के लिए आप इसका टेबल ऑफ कंटेंट्स यूज़ कर सकते हो, लेकिन इसको अभी हम इग्नोर करते हैं। स्टार रेटिंग देखो कैसे आएगा। स्टार रेटिंग अगर आप यूज़ करते हो तो इस तरह से आप स्टार रेटिंग भी लगा सकते हो प्रोडक्ट नीचे, क्लियर है ना, तो स्टार रेटिंग भी बन जाएगा। और सिंगल प्रोडक्ट ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है, इसको ज़्यादा लोग यूज़ करते हैं सिंगल प्रोडक्ट को। कैसे करना है देखो ये रहा सिंगल प्रोडक्ट का ब्लॉक, इस तरह से मल्टीपल यहाँ पे अवेलेबल है। देखो इस तरह से आप बना सकते हो सिंगल प्रोडक्ट। तो उसका टाइटल आपने लिखा और उसके बारे में थोड़ा हिंट दिया और उसका फीचर्स आपने लिखा, ठीक है। और बाय नाउ का बटन, बाय एट अमेजन ऐसे भी लिख सकते हो, कुछ भी आप अपने हिसाब से कर सकते हो। और स्टाइलिंग पे क्या क्या ऑप्शन है, बॉर्डर कलर चेंज कर सकते हो, टाइपोग्राफी यानी टेक्स्ट का फॉन्ट बदल सकते हो, एलिमेंट को डिसेबल कर सकते हो और बॉर्डर विड्थ भी चेंज कर सकते हो। और इस तरह से आप बटन्स भी तीन चार लगा सकते हो।
और बटन, तीन बटन भी मैक्सिमम लगा सकते हो, स्पेसिंग ऑप्शन है, यहाँ पे बहुत कुछ है, और इमेजेस लगा सकते हो। Fetch image directly from Amazon, मतलब भाई अमेजन का इमेज डायरेक्टली आप वहाँ से ला सकते हो, क्लियर है ना। तो ये सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलता है। उसके बाद भाई प्रोग्रेस बार को हम इतना फोकस नहीं करेंगे। सिंगल प्रोज एंड कॉन्स, ठीक है, इसको आप देखो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आप सिंगल प्रोडक्ट लिंक करते हो तो वहाँ पे आपको प्रोडक्ट का प्रोज एंड कॉन्स, देखो यहाँ पे टॉप पिक भी आप लिखा सक, लिख सकते हो, एंड प्रोडक्ट लिख के उसका प्रोज क्या है कॉन्स क्या है वो दिखा सकते हो, और यहाँ पे बाय नाउ का बटन लगा सकते हो। सबसे बेस्ट चीज़ ये है, ठीक है। जब आप आ, क्योंकि प्रोडक्ट तो आपने बता दिया, उसका भी आपको लोगों को दिखाना होगा हाँ ये अच्छा ये है, ये बुरा ही है, तब क्या है जेन्युइन रिव्यू लगता है। और ये सब करोगे ना तो गूगल पे थोड़ा रैंक भी बढ़ता है, ठीक है। तो आप देखो यहाँ पे उसके बाद नोटिफिकेशन तो आपको पता है, गुड बैड फीचर, प्रोडक्ट का गुड क्या है बैड क्या है। देखो यहाँ पे मान लो आप किसी प्रोडक्ट के बारे में बात कर रहे हो, ठीक है, या फिर कोई सर्विसेज के बारे में बात कर रहे हो, तो यहाँ पे उसका इमेज लगाओगे, the good and the bad, and यहाँ पर रेटिंग वगैरह दे सकते हो, एंड यहाँ पे रिव्यू जो लिखना है लिख सकते हो, और बाय नाउ का बटन दे सकते हो। इसी हिसाब से आप बना सकते हो भाई, समझ पा रहे हो ना। तो आप उसके बाद कंक्लूजन ब्लॉक भी आप देखो, कंक्लूजन ब्लॉक कैसा है। कंक्लूजन ब्लॉक भाई मान लो आप कोई प्रोडक्ट का रेट कर रहे हो, मतलब ये आप पूरा का पूरा इसका फीचर्स को रेट कर सकते हो आसानी से भाई, इस तरह से। ये बहुत अट्रैक्टिव लगेगा जब आप कोई चीज़ को प्रमोट करोगे, ठीक है ना। तो उसके बाद कूपन ब्लॉक्स, कूपन ब्लॉक्स तो आपने देखा है, तो अगेन मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह से कूपन। देखो ये एक कूपन है, ये नॉर्मल टाइप का ऐसे कूपन भी होगा और इस तरह से मल्टी कूपन भी होगा, ठीक है। एट टाइम आप बहुत सारे कूपन दिखा सकते हो। लेआउट टू देखो इस तरह से, और इस तरह से देखो कूपन बॉक्स आप बना सकते हो। और स्पेशल ये बॉक्स मेरे को बहुत अच्छा लगता है, मैं आपको इसको सिखाऊंगा प्रैक्टिकली, ठीक है। तो पहले आप जान लो कि आप Affiliate Booster से क्या-क्या बना सकते हो, क्या-क्या ब्लॉक्स अवेलेबल है। उसके बाद देखो बटन्स, आप कॉल टू एक्शन देखो, कॉल टू एक्शन कैसा है भाई, इस तरह से कॉल टू एक्शन आप बना सकते हो, मतलब कि यहाँ पे उसके बारे में लिख सकते हो और थोड़ा बहुत आप कंटेंट लिख के बाय नाउ का बटन भी लगा सकते हो। प्रॉपरली जो प्लगइन है भाई ये प्रमोट करता है Affiliate Marketing को। अगर आप प्रॉपरली इसको यूज़ करो, बहुत प्रीमियम लेवल पे प्रोडक्ट को प्रमोट कर सकते हो। एक ऑडियंस जब आएंगे ना भाई, जब देखेंगे आपका इंटरफेस तो इंगेज होंगे, और वहाँ से उनको अगर आप थोड़ा सा साइकोलॉजी फैक्ट के साथ लिखोगे ना तो बहुत अच्छा सेल आप ला सकते हो। उसके बाद देखो बटन्स, किस तरह से बटन आप बना सकते हो। देखो छोटे बड़े राउंड, इस तरह से आप बटन्स भी बना सकते हो, ठीक है ना। और मैं आपको एंड में दिखाऊंगा भाई यहाँ पे लिस्ट आइटम्स, आप चाहो तो लिस्ट भी कर सकते हो आइटम्स। लिस्ट आइटम देखो दोस्तों, यहाँ पे आप सिंगल कलम में लिस्ट के बाद लिस्ट बना सकते हो, मल्टी कलम आप कर सकते हो, और बैकग्राउंड वगैरह बदल के भी आप लिस्ट कर सकते हो। ये बहुत अच्छा चीज़ है जो कि एडवांसली आप Affiliate Marketing कर सकते हो। लेकिन ये तो हमने बता दिया भाई, ये सारे फीचर्स अवेलेबल है।
लेकिन मोस्टली हम लोग यहाँ पे दो तीन चीज़ यूज़ करेंगे कि वो कैसे करना है। एक तो देखो दोस्तों, जब भी मेरे को सबसे पहले यहाँ पे इंटरेस्ट दो चीज़ लगा, इंटरेस्ट के अंदर आता है ये देखो बैड गुड फीचर, ये बहुत अच्छा है। सिंगल प्रोज एंड कॉन्स, ये बहुत अच्छा है, ठीक है। हम लोग यहाँ पे single pros and cons, bad good इस्तेमाल करेंगे और यहाँ पे सिंगल प्रोडक्ट, और उसके बाद हम देखेंगे यहाँ पे कूपन्स। ये चारों चीज़ हम आज इस वीडियो में कवर करेंगे प्रैक्टिकली, आप लोग कैसे उसको करोगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो भाई, आ, सबसे पहले सिंगल प्रोज एंड कॉन्स, तो यहाँ पे हम लोग चलेंगे अपने पोस्ट के अंदर और सर्च करेंगे। देखो यहाँ पे ऑलरेडी सर्च था तो यहाँ पे आपको सारा ऑप्शन मिल रहा है। तो यहाँ पे आप स्क्रॉल करोगे तो आपको दिखेगा, देखो गुड बैड ब्लॉक, ठीक है, यहाँ पे गुड बैड ब्लॉक। तब टेबल ऑफ कंटेंट्स, इसको हमें कुछ नहीं करना है, और लिस्ट आइकन, इसको भी हम कुछ नहीं करेंगे। स्क्रॉल करेंगे भाई, यहाँ पे हमें चलना है सिंगल प्रोडक्ट, ठीक है। सिंगल प्रोडक्ट पे आप देखो यहाँ पे भी मल्टीपल यहाँ पे है, देखो प्रोडक्ट आप लिस्ट कर सकते हो। यहाँ पे देखो single product pros and cons, ठीक है, इसको हमें नहीं लेना है, हमें किसको लेना है, सिंगल प्रोडक्ट ओनली। अभी दोस्तों हम लोग सिंगल प्रोडक्ट को लिंक करते हैं। देखो कंपैरिजन में आप लोग ये वाला सेक्शन को इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन मेनली हम लोग यहाँ पे बात करेंगे सिंगल प्रोडक्ट का, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखो सबसे पहले इसको एंटर करो, ये होगा आपका सिंगल प्रोडक्ट, ठीक है। सिंगल प्रोडक्ट पे आप लोग यहाँ पे क्या ऐड करोगे, सबसे पहले अपना इमेज ऐड करोगे। मान लो मैं यहाँ पे वही टूल्स जेन का ही ऐड करता हूँ, ओके, क्लियर है ना। तो मैंने इसको सिलेक्ट किया, देखो भाई मान लो हमारा ये रहा प्रोडक्ट, ठीक है। उसके बाद टाइल, टाइटल में, उसके बाद टाइटल हमें लिखना है। टाइटल में क्या रहेगा, टूल्स जेन,
Then group SEO tools.
आप जितना अच्छे से इसको बनाओगे आपका सेल उतना ज़्यादा बढ़ेगा। सबटाइटल में क्या रहेगा,
By plus tools SEO tools SEO tools at G price.
ये रहा हमारा सबटाइटल। उसके बाद एंटर न्यू आइटम। उसके बाद आप लोग यहाँ पे आइटम पे क्या ऐड करोगे, सिंपली आप लोग चाहो तो यहाँ पे ऐड कर सकते हैं आइटम पे, जैसे कि और उसके बाद एक्स वाई जेड डाल देते हैं, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे अभी हम ब्लॉक सेक्शन पे चलेंगे। देखो यहाँ पे सेटिंग पे चलेंगे, ये ब्लॉक को सिलेक्ट करके हम सेटिंग पे चलेंगे तो हमें यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा ब्लॉक। ये ब्लॉक के अंदर आपको दिखेगा जनरल सेटिंग। जनरल सेटिंग में क्या क्या ऑप्शन है, show title, show subtitle, show content. अगर आप चाहोगे सबटाइटल को नहीं दिखाने के लिए इसको ऑफ कर सकते हो, ठीक है। अगर आप टाइटल को ऑफ करना चाहो तो वो भी ऑफ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, टाइटल बड़ा सा बनेगा तो उसको हम ऑफ कर सकते हैं। लेकिन अगर ऑन भी कर दोगे तो अपने हिसाब से वो भी आप रख सकते हो। लेकिन इस कंडीशन में वो टाइटल थोड़ा इतना अच्छा नहीं लग रहा है तो मैं इसलिए इसको ऑफ कर रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद आप देखो यहाँ पे फिक्स्ड है एक्सटर्नल इमेज, एक्सटर्नल इमेज आप चाहो तो उसको कर सकते हो, लेकिन हम इसको फिक्स साइज रखेंगे, डिज़ाइन पे इमेज पे कुछ चेंज नहीं करेंगे, ठीक है। और आप देखो कि यहाँ पे कस्टम इमेज विड्थ, देखो डेस्कटॉप में इतना बड़ा है तो थोड़ा छोटा कर देंगे मैं भी और थोड़ा अच्छा होगा, ठीक है। ये देखो इतना साइज छोटा, ठीक है। यहाँ पे आप इमेज का साइज छोटा बड़ा कर सकते हो और मोबाइल पे आप चाहो तो और छोटा बड़ा वहाँ पे भी कर सकते हो, ठीक है। मोबाइल पे देख के आप लोग कर लेना, ठीक है। लेकिन यहाँ पे डेस्कटॉप में देखो इतना छोटा सही लग रहा है।
उसके बाद देखो आपको मिल रहा है बॉर्डर, टाइप ऑफ बॉर्डर, इस तरह से आप चेंज कर सकते हो बॉर्डर को। और बॉर्डर का विड्थ यहाँ पे 8 है भाई, ये बहुत ज़्यादा है, मैं इसको 3 करता हूँ या फिर 5 करता हूँ, ठीक है। मैंने 5 कर दिया, 5 और अच्छा लग रहा है, ठीक है। उसको, उसके बाद देखो टाइटल अलाइनमेंट, टाइटल का अलाइनमेंट कैसा रहेगा, यहाँ पे सेंटर था, आप हालांकि हमने टाइटल को ऑलरेडी ऑफ कर दिया है, अगर टाइटल यहाँ पे ऑन करके आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे देखो सेंटर था, ऐसे कर दोगे तो टाइटल यहाँ से स्टार्ट होगा, ठीक है, लेफ्ट अलाइनमेंट। लेकिन हम इसको सेंटर पे रखते हैं और हमें टाइटल अभी दिखाना नहीं है, क्लियर है ना। तो टाइटल यहाँ पे अब हो गया। अब देखो यहाँ पे जो आइकन्स, ये जो वाले मतलब टिक वाले दिख रहा है, तो आप चाहो तो इसको आइकन को चेंज कर सकते हो। देखो चेंज मैंने कर दिया, ठीक है। इस तरह से आप आइकन को चेंज भी कर सकते हो, क्लियर है। आपका यहाँ पे काम हो गया। देन आप लोग चाहो तो इसको अभी क्या करोगे, सिंपल इसको जनरल सेटिंग को ऑफ कर देना है। अब देखो टाइपोग्राफी, आप चाहोगे तो ये मान लो ये आपका कंटेंट का टाइपोग्राफी फॉन्ट कुछ अलग है, फॉन्ट फैमिली, देन आप इस सेक्शन का फॉन्ट फैमिली कुछ और रखना चाहते हो, देन वो भी आप कर सकते हो टाइपोग्राफी पे जाके। लेकिन मैं कहूँगा भाई इसको आप छेड़छाड़ ना ही करो तो अच्छा है। कलर आप चाहो तो यहाँ पे देखो, आ, बैकग्राउंड कलर देखो टाइटल वगैरह है, यहाँ पे बॉक्स बैकग्राउंड कलर आप चाहो तो इसका चेंज कर सकते हो भाई, जो कि थोड़ा अट्रैक्टिव आप बना सकते हो अपने हिसाब से कि भाई हाँ ये थोड़ा अलग दिखे। क्लियर है ना, देखो ये थोड़ा अलग दिख रहा है। अब हो गया हमारा काम। अब देखो हमने बैकग्राउंड भी चेंज कर लिया। अब इसको क्या करेंगे, आ, कलर्स को ऑफ करते हैं। स्पेसिंग आप अपने हिसाब से रख सकते हो। और मेन काम यहाँ पे आता है भाई बटन्स पे, बटन सेटिंग। तो यहाँ पे देखो एनेबल है बटन, आप चाहो तो बटन को ऑफ कर सकते हो, लेकिन एनेबल रखना है क्योंकि भाई हमें सेल तो करना ही है ना, तो इसको हम ऑन रखेंगे। उसके बाद बाय नाउ बटन यूआरएल, भाई यहाँ पे आपको डालना है आपका एफिलिएट यूआरएल, जो भी आपको डालना है यहीं पे बटन यूआरएल पे। जब आप affiliate लिंक डालोगे तो जब भी कोई बाय नाउ बटन पे क्लिक करेगा वो आपके affiliate लिंक पे ही चले जाएगा, क्लियर है ना। उसके बाद बटन को आपको नो फॉलो देना है या फिर डू फॉलो देना है, वो नो फॉलो बाय डिफॉल्ट है, बिल्कुल सही है, उसको छेड़छाड़ मत करो। और बटन का भी आप लोग टाइपोग्राफी बदल सकते हो। और मेन चीज़ है भाई आप लोग यहाँ पे बैकग्राउंड कलर बदल सकते हो, ठीक है, जो भी आपको चाहिए आपके हिसाब से। मैं यहाँ पे कुछ भी कर रहा हूँ, लेकिन भाई आप अपने हिसाब से बैकग्राउंड कलर इसका बदलना और अच्छा होगा। आप लोग यहाँ पे बैकग्राउंड कलर अपने हिसाब से बदलना। और टेक्स्ट को यहाँ हम क्या करेंगे, वाइट कर देते हैं भाई, हो गया हमारा यहाँ पे बटन भी बन गया, क्लियर है ना। अब उसके बाद पैडिंग वगैरह आप लोग चाहो तो लगा सकते हो, वो थोड़ा एडवांस कस्टमाइजेशन पे आ जाता है, तो आप चाहो तो वो भी कर सकते हो। और बटन में आप लोग चाहो तो यहाँ पे उसका बॉर्डर भी लगा सकते हो ताकि वो और थोड़ा अट्रैक्टिव बने। लेकिन अगर आपको ज़रूरी है तब करना, डिज़ाइन करना है तब करना, अदरवाइज इसको क्लियर कर देना, ठीक है, बाय डिफ़ॉल्ट छोड़ ही देना।
ठीक है ना दोस्तों। अब क्या करेंगे, बटन टू सेटिंग, अगर आप मल्टीपल बटन लगाना चाहते हो तो आपको यहाँ पे वो सेटिंग भी करना पड़ेगा। तो ऐसे करके आप लोग बटन को भी एडवांसली कस्टमाइज कर सकते हो। तो ये था सिंगल प्रोडक्ट का ब्लॉक, लेकिन अगर आप चाहो तो और भी अच्छे से इसको इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे कि हमने कहा भाई गुड और बैड, ठीक है, तो उसके लिए सिंपली हम लोग क्या करेंगे, अभी देखो प्लस बटन पे भी यहाँ पे भी क्लिक करके आप Affiliate Booster का सारा का सारा सेक्शन ले सकते हो, लेकिन यहाँ पे प्लस बटन पे क्लिक करना और आप अफिलिएट सर्च कर देना तो आपको मिल जाएगा सारा का सारा यहाँ पे सेक्शन। दोस्तों अभी हम लोग और एक ब्लॉक का इस्तेमाल करेंगे Affiliate Booster का, जो कि सिंगल प्रोडक्ट का प्रोज एंड कॉन्स रहेगा। वो कैसे यूज करते हैं, सिंपली Affiliate Booster सर्च कर दो और यहाँ पे देखो ए बी, ठीक है, आ, देखो यहाँ पे A B pros and cons, मतलब ये बाय डिफॉल्ट सिर्फ प्रोज एंड कॉन्स रहेगा, लेकिन प्रोडक्ट के साथ आप लोग अगर प्रोज एंड कॉन्स रखते हो तो वो थोड़ा और अट्रैक्टिव बनता है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे प्रोज सिर्फ लिखेंगे क्या, प्रोज, ठीक है, यहाँ पे आपको मिलेगा A B single product pros and cons, तो आप इसको क्लिक करो, देखो यहाँ पे आ गया। अब आप सिंपली देखो इसको कैसे ऑप्टिमाइज करोगे। इसको हम लोग अभी इसको क्लोज करते हैं और सेटिंग को ऑन करते हैं। देखो यहाँ पे सबसे पहले आपको लगाना है अपना इमेज। मान लो ये इमेज हम अगेन लगाते हैं, हो आ गया हमारा इमेज। इमेज आने के बाद देखो ऐड इमेज दिखेगा, लेकिन आपको ऐड कुछ नहीं करना है। और प्रोज, इसका बारे में आपको अच्छा चीज़ लिखना है और बुरा चीज़ लिखना है, जैसे कि हमने ऑलरेडी यहाँ पे किया था तो वही चीज़ को हम कॉपी करके डाल देते हैं, ठीक है।
और यहाँ पे कॉपी करें और एक गुड सर्विस देन ये फास्ट सपोर्ट हो गया और यहाँ पे हम हाई प्राइस
इस तरह से आप फाइनल कंटेंट लिख सकते हो और यहाँ पे देखो बटन सेक्शन पे अपना Affiliate लिंक डाल सकते हो। क्लियर है ना? इस तरह आप सिंगल प्रोडक्ट का प्रोज एंड कॉन्स बना सकते हो, लेकिन ये बाय डिफॉल्ट डिज़ाइन है, आप लोग इसको एनहांस कर सकते हो। यहाँ पे लिखा है टॉपिक। सबसे पहले चलेंगे जनरल सेटिंग में और यहाँ पे देखो आपको मिलेगा प्रोज एंड कॉन्स का टाइटल आप दिखाना चाहो, सॉरी प्रोज एंड कॉन्स का सेक्शन दिखाना चाहोगे कि नहीं। देखो ऑफ करोगे तो यहाँ पे प्रोज सेक्शन हट जाएगा, कौन से उसको चाहो तो हटा सकते हो। मेन कंटेंट है, इसको चाहो तो जो डिस्क्रिप्शन को हटा भी सकते हो, लेकिन इसको रखोगे तो अच्छा होगा, क्योंकि देखो कभी-कभी अगर आप प्रोडक्ट को प्रमोट करना चाहते हो ना, देखो सिर्फ आप प्रोज तो नहीं लिख सकते हो, कॉन्स भी लिखोगे तो कॉन्स के सेक्स कॉन्स जो लिखोगे ना उसको आपको एक्सप्लेन भी करना होगा कि ये चीज़ क्यों है, तभी लोग इंटरेस्टेड होंगे। अगर आप सीधा बुराई लिख दोगे तो लोग भाग भी सकते हैं। सो आपको थोड़ा दिमाग लगा के करना पड़ेगा, चीज़ों को समझाना पड़ेगा, तभी लोग मोटिवेट होंगे, परचेस करेंगे। क्लियर है ना? तो ये हो गया हमारा काम। उसके बाद देखो यहाँ पे लिखा गया है इमेज के बाद देखो बॉर्डर टाइप, आप लोग बॉर्डर टाइप अगेन चेंज कर सकते हैं इस तरह से जो भी करना है। और बाय डिफॉल्ट यहाँ पे 8 है तो आप विड्थ को छोटा कर देना। क्लियर है ना? इस तरह से।
ताकि और थोड़ा अट्रैक्टिव लगे। क्लियर है? अब हमने इसको करना क्या है, जनरल सेटिंग को ऑफ करना है और टाइपोग्राफी पे आपको कुछ भी नहीं करना है भाई। टाइपोग्राफी हमेशा वेबसाइट के साथ सेम रखो तो ही बेहतर है। कलर्स तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। स्पेसिंग भाई देखो यहाँ पे स्पेसिंग अवेलेबल है, कहाँ पे कैसे स्पेस रहेगा वो आप अपने हिसाब से, अपने डिवाइस के हिसाब से टेस्ट कर सकते हो देख के। यहाँ पे मान लो अगर आप बॉक्स पैडिंग देना चाहोगे, इसको सबसे पहले ऑफ कर देना, क्योंकि अगर इसको ऑन करोगे तो ये सारे के लिए सेम अप्लाई होगा। अगर आप टॉप पे पाँच एक डालोगे तो सबके लिए एक हो जाएगा, टॉप पे टेन डालोगे तो सबके लिए टेन हो जाएगा, हंड्रेड डालोगे तो ऐसे हो जाएगा। मतलब अगर आप चाहते हो कि भाई लेफ्ट साइड से थोड़ा बड़ा हो तो आपको सबसे पहले इसको ऑफ करना पड़ेगा, ठीक है। देन आप सिंगल सिंगल साइड वाइज यहाँ पे पैडिंग वगैरह डाल सकते हो, लेकिन अभी भाई मैं कुछ नहीं डालूंगा, सीधे इसको जीरो करूंगा, ठीक है, जो बिल्कुल हटा ही दूंगा। क्लियर है ना? इस तरह से आप लोग कर सकते हो, बाय डिफॉल्ट इट्स बेस्ट. उसके बाद बटन सेटिंग में आपको आना है। बटन सेटिंग पे अगेन बता रहा हूँ भाई, बटन यूआरएल ही आपको डालना है, affiliate लिंक, वहां से लोग जब जाएंगे और परचेस करेंगे। और देखो बटन का टेक्स्ट आप लोग हमेशा चेंज कर सकते हो, यहाँ पे एक्टिवेट डील, बाय नाउ, इसे आप लिख सकते हो, एक्टिवेट डील। क्लियर है? इस तरह से मैंने डाल दिया। और यहाँ पे बटन यूआरएल डालेगा। बटन यूआरएल में हमेशा अपना affiliate लिंक डाल देना और कुछ नहीं करना है। और बटन का साइज छोटा बड़ा आप कर सकते हो। और बटन का भी आप चाहो तो बॉर्डर लगा सकते हो भाई, यहाँ पे बॉर्डर रेडियस भी लगा सकते हो। सिंपल बॉर्डर रेडियस मीन्स कि आप बटन को राउंड बनाओगे। देखो फिफ्टी डाल दिया, यहाँ पे बटन हो गया राउंडेड, ठीक है। इस तरह से बॉर्डर रेडियस लगा दोगे तो बटन आपका राउंडेड बन जाएगा। क्लियर है ना दोस्तों? इस तरह से आप सिंगल प्रोडक्ट का प्रोज एंड कॉन्स मेंशन कर सकते हो। और, और कुछ ब्लॉक्स मैं आपको बताता हूँ करके, तभी आप समझ जाओगे अच्छे से। देखो pros and cons by default है, कैसे ऐड करना है मैं आपको अगेन ऐड करके दिखाता हूँ। सिंपली स्क्रॉल करेंगे, मतलब एंटर दबाएंगे, प्लस बटन पे आप लोग यहाँ पे क्लिक करो। अब हम सर्च करेंगे pros and cons, pros and cons, तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा A B affiliate booster pros and cons, ठीक है। इसको क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा प्रोज एंड कॉन्स का सेक्शन। उसके बाद आप एक एक करके प्रोज एंड कॉन्स डालते जाओगे, जो कि आपका काम होता जाएगा। एंटर दबाओगे तो और एक आ जाएगा, ठीक है। इस तरह से सिंपल, बहुत इजी टू यूज़ है भाई affiliate booster plugin, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, अगर आपको इस तरह से डिज़ाइन को चेंज करना है, सिंपली जनरल सेटिंग पे चले आना। तो यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे आपके सामने मिल जाएगा प्रोज का आइकन सेक्शन है, ये कॉन्स का आइकन सेक्शन है, वो अपने हिसाब से आप लगा सकते हो। देखो यहाँ पे आप ऐसे भी कर सकते हो, थम्स अप, थम्स अप, इसको क्या कर सकते हो, थम्स डाउन, कॉन्स पे थम्स डाउन, ठीक है। इस तरह से ये थोड़ा अट्रैक्टिव लगेगा, आपके हिसाब से आप ऑप्टिमाइज करके लगा सकते हो। थम्स अप मतलब कि भाई सब कुछ सही है, थम्स डाउन आप समझ सकते हो ह्यूमन साइकोलॉजी। ये cross tick, thumbs up, thumbs down, ये आप इजीली कर सकते हो। स्क्रॉल करोगे तो बॉक्स का शैडो वगैरह भी आप लगा सकते हो, इसको ऑफ कर दोगे तो इतना खास लगेगा नहीं, तो बॉक्स शैडो डेफिनेटली लगाना। उसके बाद आप स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पे मिलेगा टाइपोग्राफी कॉलर्स इन एडवांस, लेकिन उससे ऊपर आप देखो यहाँ पे प्रोज एंड कॉन्स का डिज़ाइन स्टाइल, देन इस पर क्लिक करो डिफ़ॉल्ट है। अभी स्टाइल वन पे जाएंगे भाई, इस तरह से स्टाइल वन, स्टाइल वन भी काफ़ी सही लग रहा है मेरे को। और आप स्टाइल टू देखो, स्टाइल टू इस तरह से दिखेगा जो कि मैंने यूज़ किया है यहाँ पे। स्टाइल थ्री आप लोग देख लो इस तरह से, मेरे को मेरे को दो अच्छा लगा, स्टाइल वन भी अच्छा है, स्टाइल टू भी अच्छा है, लेकिन स्टाइल वन सबसे अच्छा है, सबसे बेस्ट है मेरे लिए। और ये थोड़ा और प्रोफेशनल लगता है, लेकिन मैंने यहाँ पे आप लोग को विजिबल ज़्यादा हो इसीलिए मैंने इसको किया था स्टाइल टू में, लेकिन अभी मैं इसको क्या करूँगा, स्टाइल वन कर देता हूँ, मेरे को ये अच्छा ज़्यादा लगता है। क्लियर है दोस्तों, इस तरह से आप लोग कर लेना। और मेरा ये जो सेक्शन था मैं इसका आइकन भी चेंज कर देता हूँ, थम्स अप मेरे को भी अच्छा लगा भाई, थम्स अप, इसको थम्स डाउन, ठीक है, इस तरह से बहुत अच्छा लगा। तो आप अब मैं अपडेट पे क्लिक कर देता हूँ, अपडेट हो गया। तो इस तरह से आप प्रोज एंड कॉन्स भी बना सकते हो। और कंपैरिजन कैसे करोगे, जब हम कंपेयर करेंगे, मान लो इसी निच पे, मतलब मैं ग्रुप एसईओ टूल पे कौन कौन अच्छा सर्विस दे रहा है उसको मैं कंपेयर करना चाहूँगा, तो सिंपली मेरे को क्या करना है, यहाँ पे भी प्लस बटन पे चलना है और यहाँ पे सर्च करना है कंपेयर, ठीक है। यहाँ पे ऐसे आप कंपेयर लिखो तो यहाँ पे आपको आ जाएगा, देखो सिंगल प्रोडक्ट प्रोडक्ट स्पेसिफिकेशंस यहाँ पे है, और आप ए बी कंपैरिजन टेबल आप यहाँ पे कंपेयर कर सकते हो, ठीक है, इस टेबल के थ्रू। और देखो यहाँ पे बहुत सारे ब्लॉक्स है, मैं एक एक करके अगर आपको बताने लगूंगा ये वीडियो दो से तीन घंटे का होगा डिटेल में, ठीक है। जब हम Affiliate Marketing का सीरीज स्टार्ट करेंगे, जब मैं प्रैक्टिकली एक एक ब्लॉक्स पे कुछ कुछ प्रोडक्ट लिंक करूंगा, तब आपको अच्छे से हर एक चीज़ समझा दूंगा Affiliate Booster Plugin के ऊपर, क्योंकि जब मैं प्रैक्टिकली करूंगा तो आपको दिखाना ईजी हो जाएगा। लेकिन अभी मैं आपको हर एक ब्लॉक को समझाना बहुत टाइम लग जाएगा भाई मेरे, ठीक है। और उसके साथ टॉप पिक, ठीक है, तो यहाँ पे सिंपल मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे ए बी टेबल कंपैरिजन देखो, यहाँ पे आप प्रोडक्ट लिस्ट करोगे और देन आप उसके बारे में बताओगे, और इस तरह से देखो आपको इंटरफेस दिखेगा। अभी सेटिंग में आपको चल के ही दिखा देता हूँ। मान लो ये वाला इमेज हम अगेन ऐड कर देते हैं, ठीक है, ये वाला इमेज, ये है हमारा प्रोडक्ट, प्रोडक्ट का नाम, ठीक है, और उसका आइटम का डिस्क्रिप्शन आपको यहाँ पे देना है, और इन यहाँ पे बटन प्राइस, प्राइस पे आप लगा के उसको बाय नाउ बटन या प्राइस है, आप चाहो तो यहाँ पे बाय नाउ करके लगा सकते हो, ठीक है। आप चाहो तो इसको प्रोडक्ट को यहाँ पे सिंगल क्लिक क्लिक पे डिलीट भी कर सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आपको जनरल सेटिंग थोड़ा बता देता हूँ, जैसे कि जनरल सेटिंग पे आपको क्या मिलेगा, देखो विड्थ वगैरह सेट करने के लिए आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल रहा है। अगर आपको बटन छोटा करना है तो बटन का विड्थ आप छोटा कर सकते हो, बड़ा कर सकते हो, अपने हिसाब से आप सेट कर सकते हो, ठीक है। अब आपको कहोगे भाई आप उसके बाद इमेज, इमेज का भी यहाँ पे देखो इमेज, उसके बाद आप देखो यहाँ पे हेड, हेडिंग्स भी दिखा हुआ, उसके ऊपर आपका हेडिंग्स भी यहाँ पे दिखेगा, इमेज, प्रोडक्ट डिटेल, प्राइस, ठीक है। यहाँ पे आप बाइंग लिंक आप अपने हिसाब से देखो, यहाँ पे प्रोडक्ट है, आप यहाँ पे प्रोडक्ट नेम बना सकते हो, डिटेल से आप यहाँ पे डिस्क्रिप्शन लिख सकते हो, प्राइस है यहाँ पे बाय नाउ का बटन या फिर बाइंग ऑप्शन लिख सकते हो, ताकि यहाँ पे बाय नाउ आप बटन रख सकते हो, ठीक है, इस तरह से। और उसके बाद शैडो वगैरह आप लगा सकते हो, शैडो जरूरी है, टेबल को थोड़ा डिफरेंट बनाएगा। और उसके बाद आप इसको ऑफ करोगे ना, देन आपको और क्या मिलेगा भाई, यहाँ पे देखो टाइपोग्राफी। टाइपोग्राफी पे अगेन मैं बोल रहा हूँ कि कुछ भी छेड़छाड़ ना करो, कलर पे भी ज़्यादा कुछ ना करो, बटन्स पे आपको ओनली क्या करना है, बटन्स पे आपको लिंक लगाना है प्रॉपरली, ठीक है। और ये वाला जो बटन आप देख रहे हो ना, इसका लिंक प्लेस का तरीका अलग है। आपने पहले बटन पे देखा, वहाँ पे हमें बटन सेक्शन में ही लिंक ऐड करने का ऑप्शन मिल रहा था, लेकिन यहाँ पे आपको सीधे यहीं पे मिलेगा लिंक। जैसे कि मैं यहाँ पे डाल दूंगा Soumya help dot com, तो यहाँ पे आपको लिंक ऐड करने के लिए ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ से लिंक ऐड हो गया, क्लियर है, यहाँ से लिंक ऐड हो गया। जब भी इस पर कोई क्लिक करेगा तो यहाँ पे ओपन होगा। आप जो भी लिंक यहाँ पे ऐड करोगे वो यहाँ पे एडेड हुए, ठीक है। अब उसके बाद आप यहाँ पे चाहो तो इस ऑप्शन को एनेबल करोगे, इफेक्ट करिए, देखो यहाँ पे एक इफेक्ट चलेगा, ठीक है। ये थोड़ा अट्रैक्टिव लगेगा, जैसे कि आप देखो कि यहाँ पे मैंने ऐड किया था, देखो एक्टिव डील पे देखो ऐड है इफेक्ट, तो वही आप यहाँ पे भी ऐड कर सकते हो, ठीक है। दोस्तों मैंने आपको यहाँ पे सिंगल प्रोडक्ट के बारे में प्रॉपरली सब कुछ बता दिया, ठीक है। अब देखो जब आप इस्तेमाल करोगे, एक एक चीज़ को एक्सपेरिमेंट करोगे तो आपको और अच्छे से एनहांस करके इसको इस्तेमाल कर सकते हो। और इसके बाद और भी एक सेक्शन है, उसको भी थोड़ा सा बता देता हूँ, टॉप पिक, ठीक है। यहाँ पे उसको कैसे इस्तेमाल करना है, सिंपल यहाँ पे प्लस बटन पे सर्च करो, यहाँ पे सर्च करोगे टॉप, यहाँ पे पिक लिखोगे तो आपको मिल जाएगा, देखो ए बी टॉप पिक, तो यहाँ पे आ गया देखो टॉप पिक का सेक्शन, या फिर आप रिकमेंडेड लिख सकते हो, जो भी आपको लिखना है लिख सकते हो। यहाँ पे देखो title, subtitle, image and description, then buy now का बटन। इस तरह से आपको इसको ऑप्टिमाइज करना है। और इसको कैसे आप ऑप्टिमाइज करोगे, जनरल सेटिंग में क्या क्या ऑप्शन है, देखो भाई सो टाइटल आप ऑफ कर सकते हो, अगर चाहो तो दिखा सकते हो, सो कंटेंट आप ऑफ कर सकते हो, चाहो तो दिखा सकते हो, लेकिन डिस्क्रिप्शन होना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए इसको रखो। और इमेज पे आप अपना इमेज लगा सकते हो, इमेज का साइज छोटा बड़ा भी कर सकते हो, देखो यहाँ पे है इमेज का साइज। उसके बाद आप यहाँ पे बॉर्डर का जो विड्थ है उसको कम घटा सकते हो, जो कि घटाना बहुत ज़रूरी है, घट गया, ठीक है। बॉर्डर स्टाइल भी आप चेंज कर सकते हो इस तरह से, जो भी आप रखना चाहते हो, ठीक है। तो उसके बाद आप, आपको मैंने ऑलरेडी इसके बारे में बता दिया है कि कैसे क्या इस्तेमाल करना है। Spacing, colour, typography, button setting, आप चाहो तो एक नहीं दो तीन बटन भी लगा सकते हो, जो कि आप इजीली यहाँ पे कर पाओगे, ठीक है ना दोस्तों। आप इस तरह से यहाँ पे टॉप पिक वाला सेक्शन को इस्तेमाल करोगे। तो अब हम चलते हैं हमारा सबसे इम्पोर्टेंट जो था Coupon Code ब्लॉक।
लोग उसको जानने के लिए ही मोस्टली वीडियो प्रॉपरली देख रहे हैं। तो सबसे पहले आपको मैं कहूँगा, अगर आप यहाँ तक वीडियो देख रहे हो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दो। देखो दोस्तों, यहाँ पे मैंने यूज़ किया है Coupon Code Block, तो मैं आपके सामने एक और भी क्रिएट करके आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले हम लोग एक नया ब्लॉक क्रिएट करते हैं, प्लस बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप इसे सर्च कर सकते हो, अदरवाइज आप पैराग्राफ सिलेक्ट करके भी सर्च कर सकते हो। मैं सीधे सर्च कर रहा हूँ, देखो प्लस वाला आइकन यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, नहीं तो मैं यहाँ पे दिखाता हूँ आपको। मान लो इसे पैराग्राफ वाला दिख रहा है, साइड पे दिखेगा आपको प्लस वाला आइकन, इस पे क्लिक करो, देन सर्च करो coupon, C O U P O N, आ गया आपको देखो coupon A B coupon box two. तो सबसे पहले आप इसको चूज करो, ये रहा coupon code block, A B coupon code box two को आप सिलेक्ट करो, ठीक है। तो अब देखो आपके सामने प्रोडक्ट का डिटेल ऐसे ही आ जाएगा। सिंपली आपको इमेज ऐड करना है। इमेज ऐड करने के बाद वेरीफाइड लिखा है, तो आप चाहो तो इसको कुछ भी रख सकते हो। स्टाफ पिक लिखा है, यहाँ पे मैंने रखा है हंड्रेड परसेंट वर्किंग, आप इसको भी चेंज कर सकते हो। प्रोडक्ट गाइडलाइन पे आपको क्या करना है, प्रोडक्ट का टाइटल रखना है, वो रख सकते हो। और डिस्क्रिप्शन पे आप लोग यहाँ पे क्या कर सकते हो भाई, प्रोडक्ट का जो Coupon Code है वो देख सकते हो। और यहाँ पे देखो पीपल यूज्ड ये लिखा है कितने लोगों ने यूज़ किया है, वो चाहे तो आप यहाँ पे लिख सकते हो पाँच हज़ार या फिर हज़ार प्लस पीपल यूज्ड, ठीक है। यहाँ पे ओनली ओनली लेफ्ट, जैसे कि only five left, few left, ten left, अगर कोई नंबर है तो आप नंबर के अकॉर्डिंग डाल दो, नहीं तो मैंने तो डाला था भाई ओनली फ्यू लेफ्ट, अरे सॉरी फ्यू लेफ्ट। और ऑफर ऑन गोइंग, आप चाहो तो इसको लिमिटेड डील लिख सकते हो, यहाँ पे ऑफर ऑन गोइंग है, यहाँ पे आप लिख दो limited deal, limited deal, okay. Then आप रेटिंग पे अगर देना चाहो फाइव स्टार रेटिंग भी दे सकते हो। देन उसके बाद आप यहाँ पे स्टाफ पिक को यहाँ पे जैसे कि मैं आ, कर देता हूँ चेंज, स्टाफ पिक था हंड्रेड परसेंट वर्किंग, जैसे मैंने किया आप ऐसे कर सकते हो, हो गया। और क्या करना है, बस इतना ही करना है, इमेज ऐड करना है और अफिलिएट जो बटन है इस बटन पे आपको लिंक असाइन करना है। वो कैसे करेंगे, सिंपल भाई यहाँ पे जनरल सेटिंग पे चलेंगे और देखो यहाँ पे क्या क्या आपको शो कराना है सब कुछ दिखेगा, जो कि हमें सब कुछ शो भी करना है। और उसके साथ आप यहाँ पे बॉर्डर का सेटिंग भी चेंज वगैरह कर सकते हो। बॉर्डर सिलेक्ट करने के बाद आप बॉर्डर विड्थ भी बढ़ा सकते हो, जैसे कि यहाँ पे टू है, इसको आप फाइव कर दोगे तो बड़ा हो जाएगा और थ्री कर दोगे तो एक मतलब नॉर्मल लगेगा, ठीक है। तो थ्री पे भी रख सकते हो। स्क्रॉल करोगे डिज़ाइन टाइप डायनामिक है तो आप इसको जैसे तैसे रहने दो, कोई दिक्कत नहीं है। उसका सो रेटिंग नंबर फाइव है तो आप चाहो तो इसको बढ़ा सकते हो, दस तक ले सकते हो, लेकिन ज़रूरी नहीं है। उसके बाद स्क्रॉल करोगे तो टाइपोग्राफी, जैसे कि अगेन मैंने बोला था कि यहाँ पे भाई हाथ नहीं लगाना है टाइपोग्राफी पे, और कलर्स पे आप अपने हिसाब से कलर्स कर देना। और बटन सेटिंग मैनी है, देखो एक्टिवेट डील जो भी चाहो यहाँ पे लिख सकते हो, एक्टिवेट डील बटन यूआरएल देना है। देन यहाँ पे अगर आप चाहो ग्लिमर इफेक्ट, ग्लिमर इफेक्ट तो वो ऐड कर देना, इस तरह से ग्लिमर इफेक्ट है। और बटन आप चाहो तो राउंडेड भी बना सकते हो, राउंडेड बन गया। जैसे कि मैंने बटन बनाया था आप लोगों के सामने, मैंने आज इट इज़ सेम काम करके आपको दिखाया है। तो यहाँ पे आपको क्लियर है, इस तरह से आप लोग Affiliate Booster Plugin को इस्तेमाल कर सकते हो। और अगेन दोस्तों यहाँ पे Affiliate Booster Plugin को इस्तेमाल करके आप लाखों में कमाई कर सकते हो, क्योंकि भाई Affiliate Booster को इस्तेमाल करके आप Affiliate Marketing करोगे और अफिलिएट से कितना कमाओगे इसका कोई लिमिट ही नहीं है। देखो सिंपल कंसेप्ट होता है डिमांड एंड सप्लाई। अगर आप जिंदगी भर Affiliate Marketing करना चाहते हो तो आपको ये गेम समझना पड़ेगा कब क्या डिमांड चल रहा है, उसी हिसाब से प्रोडक्ट प्रमोट करोगे तब रिजल्ट मिलेगा। कुछ लोग क्या करते हैं, Affiliate Marketing करने आ तो जाते हैं लेकिन भाई सही प्रोडक्ट सही टाइम पे पिक नहीं करते हैं। मान लो आप कोई गिफ्ट के ऊपर Affiliate Marketing करना चाहते हो तो आप समझो कब ज़्यादा गिफ्ट दिया जाता है, उसी टाइम पे गिफ्ट सेक्शन को प्रमोट करो, गिफ्ट प्रोडक्ट को प्रमोट करो, देन सेल आएगा। अगर आप चाहते हो कि भाई मेरे को रेनी डेज का कुछ प्रोडक्ट सेल करना है, छाता रेनकोट वगैरह सेल करना है, तो आप समझो भाई छाता रेनकोट कब चाहिए, रेनी सीजन पे चाहिए, तो उस टाइम आप वो चीज़ को प्रमोट करो तब चलेगा। तो आपको यहाँ पे दिमाग लगाना पड़ेगा कि क्या कब चल सकता है, उसके अकॉर्डिंग आप Affiliate Marketing करोगे तो कम एफर्ट पे आपको ज़्यादा रेवेन्यू बनेगा। लेकिन अगर आप दिमाग सही से नहीं लगाओगे तो क्या ही कर सकते हैं। तो अभी मैंने आपको बताया Affiliate Booster Plugin को इस्तेमाल करके आप लोग किस तरह से अपना ब्लॉग में अफिलिएट लिंक लगा सकते हो, प्रोडक्ट प्रमोट कर सकते हो, जिससे कि आपको बहुत अच्छा खासा रेवेन्यू बनेगा थ्रू Affiliate Marketing. और अगर आप लोग यहाँ तक वीडियो देख रहे हो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दो, क्योंकि ऐसे ही मैं वीडियो लाता रहूँगा। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है डेफिनेटली सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि अगला जो वीडियो हमारा होगा वो होगा मिनी ब्लॉग के ऊपर। और मतलब देखो भाई, पहले चलता था ब्लॉग, देन चला niche blog, then micro niche blog, अब टाइम है मिनी ब्लॉग पे काम करने का। क्योंकि भाई देखो कैसे भी हो अपना ब्लॉग को रैंक पे लाना है, सक्सेस बनाना है, ताकि थोड़ा बहुत अर्निंग वहां से शुरू हो जाए। और अगर आप एक ही ब्लॉग पे डिपेंड होके बैठोगे तो बहुत मुश्किल हो जाएगा, इसलिए छोटा-छोटा मिनी ब्लॉग स्टार्ट कर सकते हो, एफर्ट कम है, रिजल्ट ज़्यादा है। सो कैसे करना है, इंटरेस्टेड हो तो डेफिनेटली कमेंट करना। सो आज का वीडियो बस यही तक था, मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद एंड लेट्स ग्रो टुगेदर।